जब से ये आईफोन लॉंच हुआ है, हमने इसकी काफी तगडी टेस्टिंग करी है और इसका अलग-अलग स्मार्टफोन के साथ कंपरिजन भी किया है। इसको लॉंच हुए करीब 4 महीने के आसपास हो चुका है और तब से लेकि अब तक हमें इसके अंदर क्या प्रोज और कॉंस मिले हैं बात करेंगे इस वीडियो में इस बारे में और इंदी एन मैं अपना कंक्लूजन दूँगा कि क्या इस फोन को आपको पलचेस करना सबसे पहले फोन की प्राइजिंग बता देता हूँ यह मैंने पलचेस किया था 90,000 रुपीज में लेकिन अगर आज इसको आफ्लान स्टोर्स पर जाओगे तो यह आपको अंडर 80,000 रुपीज में मिल जाएगा 128 GB का वेरियंट और ओनलाइन भी आपको 80-82,000 रुपीज के पहले बात करेंगे इसके प्रोस की और सबसे पहला प्रो है इसका 6.8 इंचिस का डिस्प्ले याने की इसका साइज 6.8 इंचिस के डिस्प्ले के होने की वज़े से यह एक काफी प्रीमियम फोन फील होता है अगर इसको आइफोन 15 से भी कंपेर करते हो क्योंकि 15 एक छोटा जिसकी वज़े से अगर उसको हाथ में पकड़ते हो तो वहाँ पे आपको इतना प्रीमियम फील नहीं आता जितना इसको पकड़ने में आता है अगर आपके हाँ छोटे है तब यह थोड़ा सा बड़ा फोन फील हो सकता है लेकिन इसके लावा अगर इस फोन को हाथ में नौच मिलती थी लेकिन यहाँ पे आपको मिलता है Dynamic Island जो कि अलग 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 utility तो provide करता ही है जैसे कि अगर आप किसी से call पर बात कर रहे हो किसी को call किया है अगर उसने उठा लिया तो यहाँ पर timer start हो जाता है और इसको आप एक mini dock के तरह भी use कर सकते हो अगर songs वगरा सुन तो यह haptic feedback भी provide करता है इससे कहीं न कहीं यह आपको थोड़ा सा interact रखता है अगर face side भी unlock करते हो तो वो भी यहाँ पर उपर show कर देता है और साथ ही क्योंकि यह Dynamic Island iPhone 15 Pro Series में भी मिलता है जिसके जैसे कहीं न कहीं सामने से यह आपको Pro Series वाला feel तो definitely provide करेगा और सीरिस अगर कि changes notice होंगे unless आप अपनी वम्मी को दे देते हो क्योंकि मेरे वम्मी को मैंने iPhone 14 से 15 में upgrade करवाया और उनने कुछ भी notice नहीं किया था मुझे notice करवाना पड़ा था कि वो देखो वहाँ पर gap है obviously उनका इतना जादा use नहीं है इसलिए उननने notice नहीं किया लेकिन day to day life में यह काफ नहीं brightness offer करता है जो कि अगर आप इसको outdoor में भी use करते हो तो यह 1000 nits की वहाँ पर peak brightness प्रवाइड करता है और HDR content देखते हो 2000 nits की peak brightness प्रवाइड करता है जो कि काफी amazing है अब देखो इस phone से related कुछ misconception है लोगों को लोगों लगता है iPhone 15 में action button है and titanium frame है तो यह सब कुछ नहीं है बो सिफ iPhone 15 Pro और Pro Max सीरीज में है iPhone 15 और iPhone 15 Plus में आपको वही aluminum frame मिलता है और सो कोई भी action button नहीं है यहाँ पे आपको वही alert slider ही मिलता है इसी के साथ यहाँ पे आपको face ID के sensors मिल जाते हैं कोई भी fingerprint या in-display fingerprint sensor नहीं मिलता है इस phone के अंदर लेकिन हाँ एक चीज़ ज़रूर है जो क्योंकि मेरे सबसे बहुत बड़ा relief है जो भी दो phone यूज करते हैं उनके लिए Type-C का दूसरा फाइदा है मैं इससे लिए photos, videos को directly अपनी SSD में transfer कर सकता हूँ वो भी अपनी SSD directly इसी phone से connect करके पहरे data transfer में इतनी जाधा दिक्कत होती थी न या तो अपने PC में transfer करो या snapdrop जैसी websites को use करके फिर data transfer करो बहुत जंजट होती थी अब वो seconds में हो जाता है लेकिन इसका तीसरा सबसे बड़ा advantage मिल जाता है वो है reverse wired charging no matter आप अपनी Apple Watch चार्ज करना चाते हो no matter अपने AirPods चार्ज करना चाते हो even किसी दूसरे iPhone को चार्ज करना चाते हो simply इसमें cable डालो and दूसरे किस 14 Pro, 14 Pro Max वाली series में आपको मिलता था and यह still one of the best processor है in the market यह processor आपको कहीं से भी नराश नहीं करेगा चाहे आप इसमें heavy video editing करना चाहते हो चाहे आप इसमें लगातार gaming करना चाहते हो आराम से इस processes सारी ही चीज़े handle कर सकता है और अगर इसमें gaming करते हो तो यह 60 consistent fps की gaming provide कर सकता ह और सच में इसकी बड़ी screen में अगर आप BGMI जैसे games खेलते हो तो आपको बहुत ही साथा मजा आने वाला है वस यहाँ पर आपको एक minus point मिलता है कि यह 90 Hz को option नहीं देगा आपको यह सिर्फ 60 Hz तक के लिए limited है इसके लाव अगर आप मुझे पूचो के कि क्या इस phone को मैं gaming के चार्ज करने की जरुवत ही नहीं एवन तेर से दोर दिन मैं बोलूँगा और अगर आप भाई इस phone को जम के यूज करना चाहते हो तो भाई पूरे दिन का यह आपको बैटरी लाइफ प्रोवाइड करेगा 6-6-6-7 घंटे तक का भी आपको बैटरी लाइफ प्रोवाइड और 12 Megapixel का Ultra Wedding Lens मिल जाता है क्यानिकि आप इससे 48 Megapixel की फोटो क्लिक कर सकते है जो कि सिफ पहले iPhone 14 Pro Series कर सकती थी और सो 48 Megapixel के फोटो को क्रॉप करके 12 Megapixel की High Resolution फोटो प्रोवाइड करता है जिससे आपको इसमें 2x Additional Optical Zoom का ओप्शन मिल जाता है जो कि मेरे साब से बहुत अपग्रेड हो जाता है इसके लावा आप 4K में Cinematic Mode record कर सकते हो Action Mode का Option मिल जाता है इसके अंदल जो कि बहुत ही तगड़ा हो जाता है अगर आप इसको content creation के लिए यूज करना चाते हो भाई perfect phone हो जाता है ये घंटो तक इससे आप 4K में वीडियोस record कर सकते हो हाँ थोड़ा काफी सारे plus points मिल रहे है इस phone के अंदर अब इसके आखरी pro की बात कर लेते हैं जो कि मुझे personally काफी पसंद आया वो है इसका in hand feel phone के edges जो कि पहले sharp corners हुआ करते थे उनको अब slightly rounded कर दिया गया है also इसका जो back glass है ये proper matte texture के साथ आता है जो कि touch and feel करने में सच में काफी premium feel होता है और इससे पहले तक ये सिफ pro series के साथ होता था लेकिन पहली बार non pro series में आपको ये matte texture वाला back मिल रहा है जो कि मुझे बहुत जारा पसंद है क्योंकि कोई fingerprint वगरा नहीं लगती है इसमें also इसके frame में भी कोई फे fingerprint नहीं लगती है क्योंकि यहाँ पे भी आपको matte texture मिलता है तो in hand feel के मामले में भाई 10 on 10 हो चुका है ये phone ये तो थे इसके pros अब बात कर लेते है cons की कि कहां ये phone lag करता है भाई इस phone के अंदर सबसे बड़ा con है इसका 60 hertz का display भाई मुझे समझ में नहीं आता भाई 80-90,000 रुपे लेने के बाद भी apple हमें 60 hertz का display क्यों provide करता है and especially क्योंक से ये हलका सा laggy सा feel होता है वहीं अगर मैं iPhone 15 pro max दिका हूँ अपना तो यहां पर आप देख सकते हो 120 hertz का refresh rate है जिसके वहीं से कितने smooth animations लग रहे हैं ये वहीं आप इसको देख सकते हो ये किस तरीके से perform कर रहा है definitely अगर आपने 120 hertz refresh rate वाला phone पहले से चला रखा है तो आपको क Type-C port 2.0 है जिससे data transfer speed आपको काफी कम मिलने वाली है as compared to iPhone 15 pro max जिस पर कि फास्टेस data transfer speed आपको मिलती है हलाकि ये चीज़ सबको effect नहीं करेगी जिसको कि daily gb's की file transfer करनी रहती है उसके लिए ये सोचने की बात हो जाती है normal अगर आप person हो जिसको कि साल में 6 महीने में एक बार data transfer करना है तो फिर सोचने की बात नहीं है उनके लिए ये कोई con नहीं हुआ अब इसका next con है इसके cameras ये वाले cameras नहीं यहाँ पे एक चीज़ missing है जो कि है telephoto lens भाई यहाँ पे telephoto lens ना होने की वज़े से सिफ 10x तक zoom कर सकते हो आप photos कीचते वक्त और अगर आप कहीं भी concert में जाते हो या फिर किसी भी ऐसी प्लेस पे चले जाते हो जहाँ पर आपको दूर से photos क्लिक करने हैं यहाँ पे कोई भी option अवेलबल नहीं है आपके पास जिसके विससे ये एक काफी बड़ा con हो जाता है और क्योंकि आज कर 30,000 रुपे वाले phones में भी telephoto lens मिलते हैं तो definitely जाते हैं कि वो इस लेवल के नहीं होते बट फिर भी ये कौन है इसलिए मेरा बताना आपको फिर्स इसके लावाद चौता कौन है इसका design बाई से आइफोन 13 से लेकि आइफोन 14 आइफोन 15 में भी आपको सेम ही design रिल है हाँ यह मैं ट्वेट देके इन्होंने काफी premium कर दि जो कि personally मुझे कोई ऐसा disadvantage नहीं लगता है क्योंकि जो इसका battery backup है यह 20% भी चार्ज हो गया तो आपको Android के 30-40% तक battery backup provide करके देगा मेरे सबसे वो इतनी बड़ी बात नहीं हो जाती है इस phone के अंदर अगर इसके pros and cons को देखें तो definitely इसके pros जादा हैं अगर आप मुझ से पू इसका 60Hz का display अगर यह display आपको चल जाता है आख बंद करके इस phone की तरफ जा सकते हो बहुत ही awesome battery life है बहुत ही कमाल के camera's है टाइप C port है और in hand feel भी काफी premium है तो guys यही था आज का मारा video I hope इस video ने आपको help किया होगा help किया तो नीचे comment ज़रू कर देना और चैनल कर दो